हाय गाइस, आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ Redmi Note four के M I U I twelve point three plus के twenty point one two point nine Android ten port ROM के बारे में। और हम यहाँ पे देखते हैं क्या कुछ जो है यहाँ पे हमें देखने को मिलता है। और यहाँ पे ये जो अपडेट है काफ़ी टाइम के बाद देखने को मिला है यहाँ पे M I U I plus का। तो और पूरी वीडियो में ज़रूर देखना ताकि आपको सारी चीज़ों के बारे में पता चल सके, क्योंकि मैं आपको पूरी कंप्लीट रिव्यू यहाँ पे देने वाला हूँ। कौन कौन से फीचर यहाँ पे देखने को आपको मिलेंगे और कौन कौन से बग हैं उसके बारे में भी हम यहाँ पे बात करेंगे। तो चलिए वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। और अगर आप नए आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लो और साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर दें ताकि जब भी मैं अगली वीडियो अपलोड करूँ आप सभी को नोटिफिकेशन मिल जाए।
सबसे पहले चलते हैं my device के अंदर। तो यहाँ पे M I U I जो वर्जन है हमें मिल जाता है twelve point three M I U I plus twenty point one two point nine beta देखने को मिल जाता है। और चलते हैं यहाँ पे हम ऑल स्पेक्स के अंदर, और यहाँ पे जो है Android ten हमें देखने को मिल जाता है। सिक्योरिटी पैच जो है एक नवंबर दो हज़ार बीस की मिल जाती है, जो कि यहाँ पे मिलने वाली है। और अगर हम यहाँ पे M I U I version पे आपको टैप करना पड़ेगा सेवन टाइप अपना डेवलपर ऑप्शन इनेबल करने के लिए अगर आप करना चाहते हो तो। एंड अगर हम बात करें कर्नल की तो यहाँ पे मैजिक कूलिंग वर्जन फाइव आपको जो है कर्नल मिल जाता है यहाँ पे। और अगर हम यहाँ पे बात करें कंट्रोल सेंटर की तो कंट्रोल सेंटर कुछ इस तरीके से मिल जाता है। एडिट पे आपको जो है N F S part मिल जाएगा, एफ पी एस इन्फो भी दिया गया है तो आप ऐड कर सकते हो। और अगर हम चलते हैं यहाँ पे N F S part के अंदर तो यहाँ पे आपको है एम आई साउंड एनहेंसर जो कि आपका डिफ़ॉल्ट फ़ोन का मिलता है वो यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जो कि काम नहीं करता ये वाला। और डिस्प्ले कैलिब्रेशन हो गया, स्पेक्ट्रम प्रोफाइल मिल जाता है जिसमें आपको ये सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। और डायरेक्ट साउंड एनहेंसर जो है यहाँ पे दिया गया है, बिल्कुल ऐसे तरीके से काम कर रहा था, आप इसका यूज़ कर सकते हो। नीचे वाइब्रेशन का ऑप्शन दिया गया और साथ साथ नीचे आपको U S B fast charge दिया गया, लेकिन ज़्यादा कुछ फ़र्क वैसे पड़ता है नहीं इससे। ये सारी चीज़ें आपको मिलती हैं। और अगर हम यहाँ पे बात करें एफ पी एस इन्फो की, ये जो है आपका काम कर रहा है, तो आगे मैं आपको Gameplay में भी दिखा दूंगा। एंड बात करें वॉल्यूम की तो वॉल्यूम आपका बिल्कुल ऐसे तरीके से फिक्स है और लेटेस्ट देखने को मिल जाता है, तो आपको दिक्कत यहाँ पे नहीं होगी वॉल्यूम पैनल में। और पावर मेन्यू भी जो है बिल्कुल लेटेस्ट वाला ही देखने को मिलता है यहाँ पे, जैसे कि आप देख सकते हो, तो ये भी बिल्कुल आपको लेटेस्ट मिलेगा। और रिसेंट की अगर हम बात करें तो रिसेंट आपका काफ़ी स्मूथ है फिलहाल, इसमें आपको दिक्कत नहीं मिलती है। और रैम की बात करें तो रैम जो है यहाँ पे फोर जी बी में हमारा one point seven G B free मिल जाता है। और अगर हम यहाँ पे बात करते हैं ऐप बोल्ट की तो ऐप बोल्ट भी आपका बिल्कुल लेटेस्ट ही देखने को मिलेगा। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एप्लीकेशन जो कि आइकन आप देखोगे तो थोड़ा सा डिफरेंट बाकी रोम्स के मुकाबले आपको देखने को मिलते हैं। यहाँ पे स्क्रैच स्क्रैच या फिर पेंट टाइप का जो है यहाँ पे मिल जाता है, लेकिन देखने में काफ़ी अच्छा यहाँ पे जो है लगता ही है। अगर आप चेंज करना चाहते हो तो थीम के थ्रू जो है वहाँ पे थीम स्टोर से चेंज भी कर सकते हो। और एप्लीकेशन की अगर बात करें तो यहाँ पे एप्लीकेशन सारे आपको लेटेस्ट ही देखने को मिलेंगे। और वाइपर फॉर एंड्रॉइड भी आपको यहाँ पे मिल जाता है, लेकिन इसके लिए आपको रूट करना पड़ेगा, तभी जो है ये आपका बिल्कुल आपका ड्राइवर जो है यहाँ पे देखने को मिलेगा। और यहाँ पे प्ले स्टोर की अगर हम बात करें तो प्ले स्टोर भी हमारा जो है यहाँ पे नोट सर्टिफाइड है, तो मैं आपको सर्टिफाइड करके दिखा दूंगा, तभी एक बार दिखा देता हूँ। आप देख सकते हो ये जो है नोट सर्टिफाइड है।
तो सबसे पहले हम यहाँ पे आपको आपको करना क्या होगा कि सबसे पहले आपको मैजिक फ्लैश करना पड़ेगा ट्वेंटी पॉइंट थ्री वाला वर्जन, तो फ्लैश कर लेना और उसमें जो है आपको सेफ्टी नेट पास मिल जाएगा। तो बस आपको यहाँ पे जो है आप देख सकते हो ट्वेंटी पॉइंट थ्री है, सेफ्टी नेट जो है यहाँ पे चेक करना है आपका पास जब दिखा दे। सिंपली आपको सबसे पहले प्ले स्टोर वाला मैं बता देता हूँ कि प्ले स्टोर को क्या करना है। आपका यहाँ पे सिंपली ऐप इन्फो में जाना एंड यहाँ पे क्लियर ऑल डाटा कर देना। काफ़ी लोगों को पता होगा ऑलरेडी, क्योंकि ये काफ़ी सारी वीडियो मैं बता भी रखा हूँ इस चीज़ के बारे में, अगर जो स्किप नहीं करते होंगे उनको पता होगा। एंड यहाँ पे जो है आपको ये एक बार ओपन कर लेना है क्लियर करने के बाद, और क्लोज कर देना बिल्कुल क्लियर। और थोड़ी देर बाद जब ओपन करोगे तो आपका जो है ये प्ले स्टोर आपका ये बिल्कुल सर्टिफाइड देखने को यहाँ पे मिल जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हो। और अब बात करते हैं यहाँ पे हमारा जो कि वाईफाई फॉर एंड्रॉइड, तो उसके लिए तो सिर्फ आपको रूट करना है बस, और इसको जो है ओपन करना है और यहाँ पे आपका डाटा ऑन होना चाहिए। और बस एक बार ओके कर देना। थोड़ी देर में जो है यहाँ पे परमिशन आ जाएगी एक, तो परमिशन दे देना है रूट की, यहाँ पे परमिशन आपको दे देनी है, ये ग्रांट कर देना है कुछ इस तरीके से। ग्रांट करने के बाद आपका जो है ये ऑटोमेटिक सारी चीज़ें लेना स्टार्ट कर देगा, अपने आप ही सब बूट होगा, फ़ोन आपका ऑन होगा। और उसके बाद आप देखोगे तो ये बिल्कुल कंप्लीट आपका सेटअप कंप्लीट हो चुका होगा। आप बस यूज़ करना है और बिल्कुल इसी तरीके से आप यूज़ कर पाओगे। साउंड क्वालिटी तो आपको पता ही है इसकी, तो ये आपको इस तरीके से काम कर जाएगा। एंड बैंकिंग ऐप की बात करें तो बैंकिंग ऐप आपका यहाँ पे कुछ काम करेगा, कुछ काम नहीं करता है। जो काम ना करे तो उसको सिंपली मैजिक मैनेजर से हाइड कर देना। अगर हाइड करना नहीं पता आपको तो डिस्क्रिप्शन में वीडियो मिल जाएगी मैजिक मैनेजर ऑल प्रॉब्लम की, उसमें हाइड के लिए भी मैं बता रखा हूँ, तो वीडियो देख लेना, आपको जो है पता चल जाएगा किस तरीके से जो है हाइड करते हैं। और यहाँ पे आपको टेलीग्राम प्लस भी देखने को मिल जाता है, प्री इंस्टॉल आपको मिल जाता है यहाँ पे। और आप देख सकते हो क्रोम जो है मैं खुद से इंस्टॉल किया हूँ, प्री इंस्टॉल नहीं मिलता यहाँ पे। एंड अगर हम बात करें यहाँ पे जैसे कि सिक्योरिटी की, तो सिक्योरिटी के अंदर हमारा जैसे कि यहाँ पे देखने को मिल जाता है क्लीनर, तो बिल्कुल लेटेस्ट वाला ही देखने को मिलने वाला है क्लीनर, जैसे कि आप देख सकते हो, तो बिल्कुल लेटेस्ट है यहाँ पे। तो एप्लीकेशन जितने भी हैं आपको लेटेस्ट बिल्कुल मिलेंगे, कुछ एप्लीकेशन को छोड़ के, लेकिन ज़्यादातर लेटेस्ट ही मिलते हैं। जैसे कि गैलरी की बात करें तो गैलरी के अंदर भी आपको जो है बिल्कुल लेटेस्ट फीचर ही देखने को मिलेंगे, जैसे कि आप देख सकते हो क्रिएट पी डी एफ देखने को मिल जाता है। एडिट के अंदर भी आपको यहाँ पे फिल्टर सभी लेटेस्ट मिल जाएंगे और साथ साथ यहाँ पे स्काई के अंदर भी लेटेस्ट मिल जाएंगे। और यहाँ पे ट्वेल्व पॉइंट नाइन वाले वर्जन में क्या है कि यहाँ पे जो है वीडियो एडिटिंग जो है काफ़ी स्मूथ पहले से कर दिया गया और भी काफ़ी सारे वीडियो फॉर्मेट जो है सपोर्ट करने लग गए हैं, तो वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो बिल्कुल आपको स्मूथ जो है यहाँ पे मिल जाएगा लेटेस्ट गैलरी। और यहाँ पे अगर हम बात करें टूल्स की तो एफ एम हमारा काम कर रहा है। और यहाँ पे रिकॉर्डिंग में चलते हैं, स्क्रीन रिकॉर्डिंग के अंदर, तो यहाँ पे क्वालिटी आपको जो मिलती है वो आपको हंड्रेड एम बी पी एस तक की मिलती है और फ्रेम रेट जो है सिक्सटी एफ पी एस देखने को आपको मिल जाएगा। और अगर हम बात करते हैं यहाँ पे कॉलिंग की, तो वोल्टी आपका काम कर रहा है बिल्कुल अच्छे तरीके से। वीडियो कॉलिंग जो है काम नहीं करता है, तो वीडियो कॉलिंग के लिए आपको थर्ड पार्टी ऐप यूज़ करना पड़ेगा। थर्ड पार्टी ऐप के थ्रू जो है वीडियो कॉलिंग आप आराम से कर पाओगे, तो उनमें आपको दिक्कत नहीं होगी। व्हाट्सअप जो आप यूज़ करते हैं सबसे जो है वीडियो कॉलिंग आराम से कर पाओगे, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। और साउंड क्वालिटी भी आपको अच्छी यहाँ पे मिलती है। कैमरा आपको M I U I का ही डिफॉल्ट देखने को मिलेगा। और यहाँ पे जैसे कि बाकी रोम्स की तरह पोर्ट्रेट मोड काम नहीं करता है और वीडियो क्वालिटी भी ये जो है सेम ही मिलती है ten eighty thirty F P S. तो एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ, आप देख सकते हो। एंड जी कैम अगर आप यूज़ करते हो तो जी कैम बिल्कुल अच्छे तरीके से यूज़ कर पाओगे, ये जो है काम कर रहा है बिल्कुल अच्छे तरीके से। जी कैम का सेवन पॉइंट फोर बिल्कुल अच्छे तरीके से काम कर रहा है। इसकी वीडियो भी जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो अगर आपने नहीं देखा तो देख लेना एक बार, वहीं से डाउनलोड भी आप कर लेना। और यहाँ पे आप बात करते हैं यहाँ पे मेन प्रॉब्लम जो कि इस वर्जन की, इस रोम बस की नहीं है, बाकी सभी रोम की इस वर्जन की ये प्रॉब्लम है, ऐप ओपनिंग डिले और सेटिंग में भी कुछ भी क्लिक करो थोड़ा सा डिले काम करता है। ये एक प्रॉब्लम देखने को मिली है Xiaomi you के बेस्ड सभी रोम में देखने को मिली है, यहाँ पे भी देखने को मिल रहा है हमें, जैसे कि आप देख सकते हो। तो यहाँ पे भी ऐप ओपनिंग जो है डिले देखने को मिली, जो कि ट्वेल्व पॉइंट नाइन वर्जन की सभी रोम में ही ये देखने को मिला, सिर्फ एक डिवाइस में नहीं, सभी रोम में ही। तो मे भी इसका जो आगे का अपडेट आएगा तो थोड़ा ये स्मूथ हो जाएगा, थोड़ा सा बेकार भी लगता है इस तरीके से ये चीज़ जो है डिले मेन काफ़ी बेकार लगता है। एंड अगर हम बात करें सेटिंग्स की, तो कास्ट आपका काम कर रहा है, always on display and lock screen के अंदर चलते हैं तो यहाँ पे हमारा डबल टैप टू बैक काम कर रहा है। एंड यहाँ पे अगर हम बात करें चार्जिंग एनिमेशन की, तो बैक बार जो प्रॉब्लम फ्रीजिंग वाला जो इशू था वो फिलहाल तो फिक्स है। एंड यहाँ पे चार्जिंग एनिमेशन आप देख सकते हो साइड में स्क्रीनशॉट ये हमें मिल जाते हैं। और अगर हम बात करते हैं यहाँ पे डिस्प्ले की, तो यहाँ पे डार्क मोड आपका मिल जाता है और रीडिंग मोड भी बिल्कुल लेटेस्ट वाला ही देखने को मिल जाता है। तो आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर लेना, थोड़ा सा इसमें कस्टमाइजेशन भी दिया गया है। और कलर आपका बिल्कुल काम कर रहा है, फिक्स है, तो आप यहाँ पे आराम से यूज़ कर पाएंगे इसका अपने हिसाब से एडजस्ट का अगर करना चाहते हो तो। नीचे अलाउ ऑल रोटेशन आपको मिल जाता है। और अगर हम चलते हैं यहाँ पे साउंड के अंदर, तो साउंड के अंदर नॉर्मल सारी सेटिंग्स आपको देखने को मिलेगी। साउंड इफेक्ट के अंदर आपका एम आई साउंड एनहांसर जो है यहाँ पे काम नहीं करता है, जैसे कि आप देख सकते हो। ये थोड़ा सा यहाँ पे डिले हो रहा है ऐप ओपनिंग भी, यहाँ पे जो सेटिंग्स है वो इसमें भी। और नोटिफिकेशन एंड कंट्रोल सेंटर के अंदर यहाँ पे एज लाइटिंग जो कि इफेक्ट आपको देखने को मिलता है, फिलहाल काम नहीं करता है। बाकी सारे ऑप्शंस आपको सेम ही मिलेंगे, जैसे कि बाकी रोम्स में आपने देखा ही है, वो बिल्कुल आपको सेम देखने को यहाँ पे भी मिल जाते हैं, कोई चेंजेस एक्स्ट्रा नहीं है। होम स्क्रीन के अंदर आपको यहाँ पे सर्च बार मिल जाता है और साथ साथ सिस्टम नेविगेशन आपको यहीं पे देखने को मिलता है, जैसे कि आप देख सकते हो। यहाँ से आप हाइड भी कर सकते हो इंडिकेटर को, हाइड कुछ भी अगर आप यहाँ पे एक्शन करते हो थोड़ा सा वेट कर लेना तो ये लैग कर जाएगा, हल्का सा लैग करता है, थोड़ा सा वेट करना, उसके बाद आप यूज़ करोगे तो बिल्कुल स्मूथ आपको मिलेगा यहाँ पे परफॉर्मेंस। तो जैसा कि आप देख सकते हो एनिमेशन जो है काफ़ी स्मूथ है जेस्चर का यहाँ पे फिलहाल आप देख सकते हो। नेविगेशन बटन भी बिल्कुल स्मूथ काम कर रहा है, बस यहाँ पे इनेबल करने के बाद थोड़ा सा वेट करना, उसके बाद यूज़ करोगे तो काफ़ी अच्छे तरीके से काम करता है। एंड नीचे आपको अरेंज आइटम इन रिसेंट में मिल जाता है, जिसमें आप हॉरिजॉन्टली रिसेंट अपना इनेबल कर पाओगे। और ये प्रॉब्लम आप देख सकते हो, ये जो है हर रोम में अभी इस वर्जन में देखने को मिली है चीज़ तो फिलहाल। एंड वॉलपेपर की अगर हम बात करें तो जो कि M I U I plus के ही वॉलपेपर आपको यहाँ पे देखने को मिलते ही है, कुछ वॉलपेपर्स हैं, एक बार मैं ऑल आपको दिखाता हूँ सारे के सारे, तो आप देख सकते हो। एंड अगर हम बात करते हैं यहाँ पे थीम्स की, तो हम थीम्स के अंदर चलते हैं तो थीम भी आपको एक डिफॉल्ट मिल जाता है, अगर आप इंपोर्ट करना चाहते हो तो इंपोर्ट कर सकते हो। चाइनीज़ थीम स्टोर ही आपको यहाँ पे मिलता है। और अगर हम बात करते हैं सिक्योरिटी की, तो सिक्योरिटी के अंदर आपका फिंगरप्रिंट एंड फेस अनलॉक दोनों ही बिल्कुल अच्छे तरीके से काम कर रहा है, तो दिक्कत आपको यहाँ पे नहीं होगी। और प्राइवेसी प्रोटेक्शन भी बिल्कुल आपको लेटेस्ट वाला ही देखने को यहाँ पे मिलेगा, जैसे कि आप देख सकते हो प्राइवेसी प्रोटेक्शन आपको बिल्कुल लेटेस्ट मिल जाता है यहाँ पे। और यहाँ पे हम अगर बैक करते हैं और चलते हैं अपना बैटरी की तरफ, तो यहाँ पे बैटरी में चलते हैं अगर हम, तो यहाँ पे बैटरी एंड परफॉर्मेंस के अंदर आपको यहाँ पे बिल्कुल Redesign वाला ही लेटेस्ट देखने को मिल जाता है और बैटरी बैकअप जो है आपको अच्छी देखने को मिलती है। यहाँ पे फिलहाल थोड़ी सी आपको अच्छी देखने को यहाँ पे मिल जाएगी बैटरी बैकअप। और अगर हम बात करते हैं ऐप्स की, तो ऐप्स के अंदर आपको नॉर्मली सारी सेटिंग मिलने वाली फिलहाल तो। और अगर हम बात करें एडिशनल सेटिंग्स की, तो यहाँ पे आपको जो है लैंग्वेज दिखा दूँ मैं सबसे पहले कौन कौन सी हमें यहाँ पे मिलती है। तो यहाँ पे जो लैंग्वेज है ये सारी लैंग्वेज है, इंडोनेशियन लैंग्वेज भी यहाँ पे इंक्लूडेड है तो मिल जाएगी। बाकी सारी लैंग्वेज आप यहाँ पे देख सकते हो, ये सारी लैंग्वेज है जो कि हमें देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। और रीजन की बात करें तो रीजन आराम से आप चेंज कर पाओगे, कोई दिक्कत नहीं है। रीजन चेंज करने में आपको कोई भी प्रॉब्लम देखने को यहाँ पे नहीं मिलेगी, रीजन जो है आराम से चेंज हो जाता है। तो जैसे कि आप देख सकते हो ये जो है बिल्कुल ऐसे तरीके से चेंज हो गया, कोई भी प्रॉब्लम नहीं मिली। नीचे आपको जेस्चर शॉर्टकट मिल जाता है, नोटिफिकेशन लाइट हमारी यहाँ पे काम करे बिल्कुल अच्छे तरीके से, कोई दिक्कत नहीं है। Quick ball one hundred mode and developer option तो आपको M I U I version पे ऑलरेडी मैं स्टार्टिंग में बताया तो किस तरीके से इनेबल करना है, क्योंकि यहाँ पे आपको ये एसेंट कलर जो कि मिल जाते हैं, लेकिन ये जो है हर जगह अप्लाई नहीं होते हैं। जैसे कि टोगल्स पे जो है ये अप्लाई नहीं होते हैं, यहाँ पे आपके कंट्रोल सेंटर पे अप्लाई हो जाएगा, और जैसे कि टेक्स्ट नेम जो हो गए उन सब पे अप्लाई हो जाता है। बाकी वॉल्यूम पैनल एंड कुछ कुछ जगह अप्लाई नहीं होता। फिलहाल इसका डिफॉल्ट जो है ब्लू ब्लू सा रहता है, मैं यहाँ पे ग्रीन कर रखा हूँ, तो अपने हिसाब से सेलेक्ट करके एक बार रिबूट कर दें तो ये जो है अप्लाई हो जाता है कुछ जगह पे। एंड स्क्रीन टाइम की बात करें तो स्क्रीन टाइम के अंदर आपको फोकस मोड यहाँ पे मिल जाएगा। और यहाँ पे हम बैक करते हैं और चलते हैं यहाँ पे हमारा जो कि स्पेशल फीचर्स के अंदर, तो यहाँ पे आपको गेम टर्बो मिल जाता है जो कि नॉर्मल ही है फिलहाल, एंड बाकी सारी सेटिंग्स भी आपको सेम देखने को मिलेगी। बाहर आपको यहाँ पे वैंस जो कि यहाँ पे मिल जाता है, तो ये फिलहाल तो सेटिंग्स इसका दिया है माइक्रो जी का, तो आप अगर बैंस्ट यूज़ करते हो तो आपको इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ये ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। एंड बैंस्ट यूट्यूब तो आपको नहीं मिलता। एंड अगर हम बात करें इसका बूट एनिमेशन की, तो बूट एनिमेशन कुछ इस तरीके से देखने को यहाँ पे मिल जाता है M I U I plus की इस अपडेट में आप देख सकते हो, जो कि इस तरीके से आपको मिलेगा। और अगर हम बात करें टू टू बेंचमार्क स्कोर की, तो one lakh five hundred nine हमें यहाँ पे स्कोर मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा स्कोर फिलहाल देखने को यहाँ पे मिला है। और बात करें यहाँ पे पबजी के अंदर गेम टर्बो की, आप देख सकते हो बिल्कुल नॉर्मल है आपका। और ग्राफिक की बात करें तो ग्राफिक थोड़ी सी आपको ख़राब यहाँ पे देखने को मिलती है, तो इसके लिए भी फिक्स करने के लिए वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप देख लेना किस तरीके जो है ग्राफिक इसकी फिक्स करते हैं। और ग्राफिक सेटिंग्स आपको जो है बिल्कुल सेम बाकी रोम्स की तरह मिलेगी, स्मूथ पे हाई और बैलेंस पे मीडियम तक। अब हम बात करते हैं यहाँ पे Gameplay की, तो मुझे यहाँ पे थोड़ा सा लैंडिंग में जो है दिक्कत देखने को मिली है। लैंड होते ही यहाँ पे थोड़ा सा लैग हुआ, और उसके बाद जो है नॉर्मल यहाँ पे वन we four में फाइट भी लिया था, वहाँ पे भी अगर चारों के चारों बंदे एक ही बिल्डिंग में थे, अलग भी नहीं थे, एक ही बिल्डिंग में थे, लेकिन वहाँ पे मुझे उतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ा, उतना लैगिंग का उतना खतरनाक वाला लैग तो नहीं हुआ, लेकिन नॉर्मल लैग आपको देखने को यहाँ पे ज़रूर मिला है और मिलेगा भी, क्योंकि M I U I की सभी रोम पे अभी आपको पता है, अगर आप डेली यूज़ करते हो M I U I की रोम अगर यूज़ करते हो और गेम खेलते हुए अगर हो होगे तो आपको पता होगा कि लैगिंग जो है आपको वहाँ पे जो है काफ़ी देखने को मिलती है M I U I के रोम में। एस पी रोम में जो है आपको थोड़ी सी बेटर मिल जाती है, लेकिन यहाँ पे आपको थोड़ा सा लैग देखने को मिल रहा है अभी M I U I के सभी रोम में ही।
तो उसी तरीके से यहाँ पे भी आपको मिल जाएगा। बाकी अगर कुल मिला के मैं रोम की बात करूँ, रोम जो है काफ़ी ज़बरदस्त है। बस एक मेन दिक्कत सबसे बड़ी इस रोम की जो है वो है ऐप ओपनिंग, जो कि अभी इस वर्जन पे ट्वेल्व पॉइंट नाइन की, इसी बस रोम की बात नहीं कर रहा हूँ, सभी वर्जन पे नोट फाइव प्रो हो या अदर कोई डिवाइस का रोम हो, सभी में ज़्यादातर ये दिक्कत एक आ रही है यहाँ पे। तो ये प्रॉब्लम एक देखने को मिली है जो कि ट्वेल्व पॉइंट नाइन के Xiaomi you के वेस्ट सभी रोम में जो है ये प्रॉब्लम आ रही है। और यहाँ पर जो है नोट जो कि इसका हार्डवेयर बटन लाइट जो है अभी फ़िलहाल काम नहीं करता, और बाकी तो कोई ऐसी दिक्कत देखने को नहीं मिली। रोम जो है काफ़ी अच्छा है, ऐसे एनिमेशन जो है काफ़ी स्मूथ लगे हैं, बस वही डिले की वजह से जो है थोड़ी सी प्रॉब्लम यहाँ पे देखने को मिली है। अब अगर आपको यूज़ करना है तो आप खुद डिसाइड करो आपको यूज़ करना है या नहीं यूज़ करना। अभी के लिए फ़िलहाल तो आगे के जो भी अपडेट आएंगे मैं आपको ज़रूर वीडियो बना के बताऊँगा। और बस आज की वीडियो में यही सारी चीज़ थी। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे, और अगर आप नए आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लो और साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर दें, ताकि जब भी मैं अगली वीडियो अपलोड करूँ आप सभी को नोटिफिकेशन मिल जाए। Thanks for watching.